ये रहा हमारा निफ्टी फिफ्टी का चार्ट। जैसे आज का दिन में इसका लो यहाँ पर गया था और हाई यहाँ पे गया था, और अगला जो कैंडल है, मतलब जो दूसरा कैंडल बना है, वह इसके हाई को क्लोज, इसके हाई से ऊपर में जाके क्लोज किया है, तो हम लोग यहाँ पे कॉल ले लेंगे। लेकिन इसी कैंडल के जो लो है उस पर हम लोग जनरली stop loss लगाते हैं। लेकिन क्या होता है कि अब जैसे यहाँ पे क्या है ना कि यह सपोर्ट जो है इसके लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा अगर ऊपर गया तो, और अगर मान लो इसको क्रॉस कर गया तो ये वाला इसका रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो बहुत लोग क्या करते हैं, यहाँ इसके लो पर लो पर stop loss लगा देते हैं। तो यहाँ नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि ये वाला बार बार मार्केट आकर के इसको टेस्ट करके फिर अगर इसको जहाँ जाना होगा फिर या तो ऊपर जाता नहीं तो नीचे जाता है। तो बेटर क्या है कि दूसरे कैंडल का यहाँ पर आप चाहो तो इसका stop loss लगा सकते हो। ये जो कैंडल बना है यहाँ पर लगा लो, और नहीं तो ये 15 मिनट कैंडल जो स्टार्टिंग का हुआ था इसके लो पर आप अपना stop loss लगा लो। तो यहाँ पर हिट होने का चांसेस कम होता है और आसानी से आप बच सकते हो। लेकिन इसको भी अगर हिट कर दिया तो समझ जाओ कि ट्रेंड रिवर्सल होने वाला है। अब जो है ट्रेंड क्या है, ये ऊपर जाने वाली है। अगर इसको भी हिट करके नीचे चला गया तो, तो ये समझो कि एक सिग्नल मिल गया कि अब आपका ट्रेंड बदल गया है। लेकिन अगर बहुत क्लोज आप stop loss लगाओगे तो बार-बार आपका ये हिट होगा। तो इस बात को थोड़ा आप ध्यान देंगे।